नमस्कार भाईयों कैसे हैं आप सब आज के क्लास में हम बताने वाले हैं NTPC CBT 2 का जो पेपर हुआ है लेबल 4 और लेबल 6 का उसका इनलेसिस बताने वाले हैं और ये बताने वाले हैं कि किस पार्ट से कितना कोश्चन पुछा गया और आगे NTPC CBT 2 का जो एक्जाम होने वाला है लेबल 2, 3 और 5 और गुरूप D उसके लिए मेरा क्या ररनिती होना चाहिए चलिए बताते हैं देखे हम सुरू से ही बताते हैं कि किसी भी चीज का बेसिक कंसेप्ट जो होता है उसको किलियर रखिए मैथ और रिजनिंग का हमेशा से अपने वीडियो में महत बताते आए हैं कि कि किसी भी एक्जाम जेनरल कॉंपेटिशन के लिए मैथ और रिजनिंग बहुत महत पूर्ण चीज होता है और NTPC CBT एक्जाम में वही हुआ है देखिए मैथ और जो रिजनिंग पूछा था 35-35 नमबर का तो इसमें से 30 पलस और यहां पर भी 30 पलस यहां पर दोनों जगा बनने वाला क्वोस्चन था जो लरका का अच्छा से मैथ रिजनिंग था यहां दोनों 70 में से 60 नमबर अपना किलियर कर लिया है लेकिन जो मैथ जीएस पर ज्यादा पराए उसके रिजल्ट कभी नहीं होने वाला है क्योंकि मैथ रिजनिंग यह स्कोरिंग चेप्टर है क्या किया है कि जीएस ऐसा पुछ दिया है और ऐसा नया टॉपिक ला दिया है कि आप सूच भी नहीं सकते हैं देखिए क्या किया है साइन से 10 नमर यह सिफ्ट में 10 नमर गया है कोरेंट आफयर से 10 नमबर का हर सिप्ट में पुछा गया है स्टेटिक जी के भी दस नमर पूछा है पुर्टिकल साइन्स से 5 नमर जोगरॉपि से 5 नमर हिस्ट्री से 5 नमर और एकोनुमिक से 5 track यानि कि 50 नमर का पुछा है और हम सुरू से बात बताते हैं कि math reading और science परिए और science के साथ में थोरा से इसका ध्यान रखिए इसको ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है यह है आपका 20 नमबर का यह कितना भी 4 घंटा परिएगा और exam में जाएगा तो 570 नमबर लाने में आपका पसीना छुटा देगा क् ऐसा ऐसा चीज पूछेगा कि आप सुच भी नहीं सकते हैं और यह रहा 20 नमबर हिस्ट्री जग्राफी प्लिटिकल एकोनोमिक्स अगर आप इसको परते हैं तो 20 में 15-17 नमर हर हाल में ला सकते हैं सिद्धा मेडियम कलास का कोस्टन पूछता है और यह रहा करेंट अफियर बन सकता है तो क्यों हमें इस 20 नमबर के लिए चार घंठा मेहनत करेंगे और एक दो नमबर भी परहाने में पसीना छूट जाएगा इस इक्जाम से गुरुप डी और एंटी पीसी के लेबल टू थिरी फाइब के बच्चों को यह संदेश जाता है कि मैठ दिजिनिंग का बेसिक एक दम अच्छा से परहिए साइंस परहिए हिस्ट्री जगरियोग्रफी इकनोमिक्ष अराम से परहिए और जो भी लड़का 80 परस कर देगा उसका मेरिट 100 परसेंट बनेगा हर बुड में क्योंकि 120 में 80 परसे लाना आसान बात नहीं है अगर यहां से आप 7 नमर ला लेते हैं यहां से भी 57 नमर ला लेते हैं तो 100 परसेंट आपका रिजल्ट होगा और जो भाई मेरे चैनल पर नहीं है एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिएगा इस चैनल पर हम गुरूब डी से संबंग दीद एंटी पीसी से संबंग दीद हर इनफरमेशन लेट